चलिए आगे बड़ते हैं लॉरेंस गैंग ने बाबा सिद्की हत्याकांट की जिम्यदारी ले ली है अब साफ है कि लॉरेंस मिश्टोई भाई जान के करीबियों की जान का भी दुश्मन बना हुआ है तीनों शूटर्स की पहचान हो चुकी है और दावा है कि गिरफतार जो सल्मान का दोस्त वो लॉरेंस का दुश्मन बाबा सिद्की के कातल सल्मान के दुश्मन हत्या के गहरेतार सामने आए कई किरदार जेल से ओरडर भाई जान के दोस्त का मुर्डर जो सल्मान खान का दोस्त है वो जेल में बन कोक्यात माफिया डॉन लॉरेंस मिश्टोई का सबसे बड़ा दुश्मन क्योंकि जितने भी भाइजान के दोस्त हैं वो लॉरेंस गांग के सबसे बड़े दुश्श्मन है तो क्या बाबा सिद्धी ने सलमान खान से दोस्ती कीमद चुकाई है क्योंकि लॉरेंस पिश्नौयें और उसके गुर्गें ये कहते रहे कि जो सलमान खान का दोस्त है वो उनका सबसे बड़ा दुश्मन है क्योंकि जिस तरह से हत्याकान में शूटर्स के नाम और उनके मर्डर करने का तरीका दिख रहा है उससे शक की सुई लॉरेंस गैंक पर जा रही है इन में से एक शूटर का नाम गुर्मेल सिंग है जो हर्याना करहेने वाला है मैं दूसरा शूटर धरमराज का श्याप यूपी से है पुलिस सूत्रों के माने तो इन दोनों गरपता शूटर्स ने दावा किया कि वो लॉरेंस विश्णोई गैंक से तालुक करते ही ये भी दावा है कि देर से दो महीने पहले ही उन्होंने बाबा सिद्की के घर पर रेकी की थी एक और वधर से जिससे हत्यकांट के आरोपियों के लॉरेंस गैंक से जूड़े होने के आशंग का जबाई जाली है उनके सीने पे एक गोली पेट में उनको ततकाल यहां से लिलावती अस्पताल लेकर जाये गया लिलावती अस्पताल में जब उन्हें ले जाये गया तो डॉक्टरों के मताबिक उनके बाडी में कोई भी मुमिन्ट नहीं था पूरी तरह से बॉडी शान्थ हो गई थी उन्हें रिवाइव करने की कोशिश की गई लेकिन 11 बच कर 27 मिनट पर डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोशित कर दिया क्योंकि लॉरेंस गैंग में ज़्यादतर शूटर्स कमर उम्र के होते हैं जो अपरात की दुनिया में अपना नाम बराने के लिए किसी भी वार्दात को अंजाम देने के लिए हर वक्त तयार है थे हैं महीं शूटर गुर्नेल सिंग हर्याणा करेने वाला है जिसकी उम्र 23 साल है दूसरा शूटर धरमराज का श्यब सिर्फ 19 साल का है दोनों शूटर एक हर्याणा और एक यूपी का है इसके अलामा जो तिसरा शूटर था वो यहां से भागने में सफल रहा जिसकी तलास 12 क्राइम ब्रांश की टीमें फिलहाल कर रही है उसके अलग-अलग जगहों पर दबिश की जा रही है बताया जा रहा कि काफी लंबे वक्से यह लोग यहां मुंबई में मौझूद थे और लगातार बाबा सिद्धिकी पर अटेक करने की कोशिश कर रहे थे फिलहाल उनकी तलास चल रही है जो तीसरा सूटर है वो भी उत्तरपदेश का बताया जा रहा है यह तीनों कुछ समय पहले ही जैसा मैंने बताया है हां पहुँचे थे और बाबा सिद्धिकी के घर से लेकर दफ्तर तक लगातार रेकी कर रहे थे घटना को अंजाम देने की कोशिश कर रहे थे कल उन्हें मौका मिला और उन्होंने बाबा सिद्धिकी पर ताबर्तोग गोलिया चला दी लौरेंस बिश्टोई सल्मान खान को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है और बांदरा इस से विधायक रहे बाबा सिद्धिकी सल्मान खान से दोस्ती जग जाहिब है वो रमजान के दोरान अपनी इफ्तार पार्टी के लिए हमेशा सुर्खियों में रहे सल्मान और शारुक खान जैसे बड़े सेलेबरिटी इसमें शामिल होते रहे लौरेंस बिश्टोई सल्मान खान के दोस्तों को कैसे और क्यों निशाना बना रहा है इसकी कुछ बांगी देखिए नौ अगस्को मशूर पंजाबी सिंगर एपी धिलनों का बॉलिवट स्टार सल्मान खान के साथ गाना ओल्ट मनी रिलीज हुआ लेकिन जेल में बंद माफिया डौन लौरेंस बिश्टोई को ये रास नहीं आया उसने कैनेडा में पंजाबी सिंगर के घर पर गोलियां चलवा दी शूटर्स ने एपी धिलनों की घर पर एकी बादे 11 बार फायर किया फायरिंग के जिमिदारी लौरेंस बिश्टोई गैंग ने ली गैंग के गैंग्स्टर रोहित गोदारा ने सोचल मीडिया पर पोस्ट भी किया साफ है कि जो सल्मान खान का दोस्त है वो लौरेंस बिश्टोई का सबसे बड़ा दुश्मन है क्योंकि बाबा सिद्धिकी सल्मान खान के करीवी थे उनका मर्डर हो गया सिंगर गिप्पी गिरेवाल का सल्मान के साथ आलबम आया तो उनके घर पर भी लौरेंस गैंग के शूटर्स ने फारिंग कर दी पंजाबी सिंगर एपी जिलाउन सल्मान खान के साथ दिखाए दिये तो कैनेडा में उनके घर पर भी फारिंग करवा दी गई बाबा सिद्धी की मौडर केस में लौरेंस गैंग का नाम सामने आने की बाद आक्टर सल्मान खान की बांदरा सिद्गालेक्सी एपार्टमेंट की बाहर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है घर के बाहर किसी को भी रुखने की अनुमती नहीं है कहा ये भी जा रहा है कि सल्मान खान के करीबी होने के नाते बाबा सिद्धी की पर लौरेंस विश्णोई ने एक कातिलाना हमला कराया हुआ हो सकता है चुकि एक तरह से मैसेज देने की कोशिश लौरेंस विश्णोई की तरफ से सल्मान खान को की गई होगी यही वज़ा है कि सलमान खान के घर के बाहर सुरक्षा बढ़ा दी गई है ताकि किसी भी प्रकार की कोई गरबड़ी ना हो आपको बता दे कि कुछ महीने पहले ही लॉरेंज विश्णोई के सूटर्स ने सलमान खान के घर पर फाइरिंग की थी उसके बाद से सलमान खान की सुरक्षा बढ़ाई गई थी और अब उनके खास दोस्त बहत करीबी बावा सिद्धी की पर हुए इस कातिलाना हमले के बाद उनके घर की सुरक्षा एक बार और ज्यादा पुखता कर दी गई है और अब लॉरेंस विश्णोई के इसमें कितना इ फिलाल मुंबाई दिल्ली हर्याना पुलिस जाच कर रही है आरोपियों से पूछताच कर रही है और अत्यकान की वज़ों और मास्टरमाइंड की तलाश कर रही है ब्यूर रिपोर्ट जी मीडिया